जब मैंने मेरे गली में सुना ना, तब मतलब मैं फ्लिप हो गया ब्रो। तब मुझे ऐसा लगा कि ये बेस्ट टाइम है और ये बेस्ट चीज़ है जो जिसको करके आप उन अपने आप को आगे रख सकते हैं। तो मेरे इन्फ्लुएंसेस यही है ब्रो, Naezy, Divine, और सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस ब्रो मेरा मेरा सिचुएशन था, समझ रहे हो। मतलब मैं कुछ भी ऐसा रैप सॉन्ग्स, फिर मैंने पहले हिंदी गाने सुनना चालू किया, फिर मैंने बाहर के आर्टिस्ट लोग को डिस्कवर किया और उन लोग भी यही कर रहे थे ब्रो, जो मतलब अपने लाइफ में चल रहा है। यो गाइस, मेरा नाम है सम्मोहित और मैं हूँ अभी Inqalab Decypher में और मैं ब्रेक डाउन करूँगा मेरा गाना Stairs. हाँ मैं होना चाहता फेमस, हाँ मैं होना चाहता रिच, हाँ मैं लड़का मिडिल क्लास, खाना मिलता सादा इच, घर पे मिलता दाल चावल, बाहर मिलता हेट, मुझे रिश्तेदार आते तो मैं घर नहीं आता सारा दिन। मैं सारे मिडिल क्लास बंदों के बारे में बात कर रहा हूँ, मेरे जैसे, और मतलब मेरे हिसाब से आज का जनरेशन सिर्फ फेमस होना चाहता है ब्रो। और अगर कोई ऐसा बंदा बोल रहा है कि उसको फेमस नहीं होना है, उसको रिच नहीं होना है, तो वो फेक है। आजकल हर बंदा फेमस होना चाहता है, हर बंदा रिच होना चाहता है। मतलब मैंने कुछ ऐसा ज़्यादा सोच के नहीं लिखा, मैं सिर्फ मेरे फीलिंग्स लिखने की कोशिश करता हूँ और मतलब ईजी है ब्रो, मतलब मेरे वर्ड्स मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी समझ सकता है, समझ रहे हो। मतलब मैं घर पे ब्रो सादा खाना मिलता है, समझ रहे हो, मैं नॉनवेज नहीं खाता हूँ, मतलब मेरे घर पे बनता ही नहीं है ब्रो, तो मैं दाल चावल पे सर्वाइव कर रहा हूँ। और मतलब घर पे मिलता दाल चावल, बाहर मिलता हेट मुझे, समझ रहे हो कि मतलब हम जैसे बंदे जो ऐसा एक रिच फैमिली से नहीं आते और मतलब समझ रहे हो जो हम खुद से कर रहे हैं, तो हम लोग को देख के बहुत लोग हेट करते हैं ब्रो कि मतलब ये क्या, ये तो गली वली से आ गया, लेकिन ऐसा नहीं है ब्रो, अपन ये जो ठसा रहे हैं सबको, समझ रहे हो। करना चाहते सीन से बाहर, लेकिन मैं हूँ वहीं से आया, मैं इंडस्ट्री में कमाने को पैसे, जाने वाला नहीं कमाए बिना ले ले लिख के, जब से तुम हो बिस्तर में हम तब से बेटे सिक थे। ये मेरे को सीन से बाहर करना चाहते हैं, जो भी मतलब सीन में चल रहा है, समझ रहे हो उससे। लेकिन मैं ऑलरेडी सीन से बाहर हूँ ब्रो, मैं कोई म्यूज़िक बैकग्राउंड से नहीं आता हूँ या मेरा कोई ऐसा कनेक्शन नहीं था, समझ रहे हो, लेकिन मैं घुसा इधर, करना चाहते सीन से बाहर, लेकिन मैं हूँ वहीं से। मतलब तुम बाहर के बंदे को बाहर नहीं कर सकते हो ब्रो, वो ऑलरेडी बाहर से ही आ रहा है। मैं कम पैसे कमाने का आया हूँ, मैं स्ट्रेट अप बोलता हूँ ब्रो, और मैं इधर से कमाए बिना जाने नहीं वाला हूँ। और ये लाइन तो ब्रो मतलब थोड़ा ऐसा मैंने ट्विस्ट किया है कि जब से तुम हो बिस्तर में हम तब से बेटे सिक थे, क्योंकि कोई भी जब बीमार हो जाता है तो वो बिस्तर में होता है, लेकिन ब्रो हम ऑलरेडी सिक थे तो हमको कोई बिस्तर में डाल ही नहीं सकता। मैं कान में डालूँ ईयरफोन और गाने दिन भर लिखते, हम जैसे आते गली से और वहीं पे है पिसते, छोटे अपने घर लेकिन जगह होती दिल में है, बड़े इनके घर फिर भी घुसते हैं ये बिल में। मैंने जो देखा है ना कि मतलब मैं जहाँ पे रहता हूँ और मतलब मैंने देखा है कि बिल्डिंग्स में तो ब्रो लोग अपने दरवाजे बंद करके रहते हैं, बिल्डिंग में किसी का दरवाज़ा खुला नहीं होता और तुम चौल में आके देखो ब्रो सब एक दूसरे के साथ खड़े हैं, सब एक दूसरे को हेल्प कर रहे हैं, समझ रहे हो। तो ब्रो मेरा म्यूज़िक मतलब मैं फुल्ली फोकस करता हूँ कि मैं मेरे जैसे बंदों को रिप्रेजेंट करूँ। और रोज़ होते मसले, रोज़ होती परीक्षा, लोग इतने हरामी के दूर रहता फरिश्ता, पास रहता राक्षस और ख़ास उससे रिश्ता, बचपन से मैं मतलबी और गंदगी का मिक्स था। रोज़ मसले हो रहे हैं, रोज़ टेस्ट हो रहे हैं, रोज़ मेरे पेशेंस का टेस्ट हो रहा है, रोज़ बहुत कुछ ऐसा बीच बीच में चीज़ें आती है जो मेरे को मेरा म्यूज़िक करने से रोकती है, समझ रहे हो। लेकिन अपन उसको क्रॉस करके निकले ब्रो, समझ रहे हो। और यहाँ पे लोग ऐसे हैं ब्रो कि मतलब फरिश्ता तो अपने से दूर रहता है और अपने पास रहते हैं राक्षस लोग। बचपन से मैं मतलबी और गंदगी का मिक्स था ब्रो। ये लाइन मतलब मुझे ऐसा लगता है काफ़ी लोग रिलेट नहीं करेंगे क्योंकि ये पर्सनल है मेरे लिए ब्रो। मतलब समझ रहे हो, मैं बचपन से सिर्फ गंदगी और मतलबी चीज़ें देखते हुए आ रहा हूँ ब्रो। मैं अगर मतलब मैं ऐसा हूँ कि ब्रो मैं दूसरे के फ़ायदे से पहले खुद का फ़ायदा ऑब्वियसली देखूँगा ब्रो, समझ रहे हो, क्योंकि मेरे लिए किसी ने नहीं किया कुछ तो आप उनकी से लिए क्यों कुछ करें। तू तू और मैं मैं, आधे लोग ऐसे में, आधे लोग है टेंशन में क्योंकि घर पे है बहनें, गले में है सोना पर मुँह खोले तो गटर, आर्टिस्ट बोले सच तो फिर हो जाता मर्डर। मैं ये बोल रहा हूँ सामने वाले बंदे को कि तू तू है, मैं मैं हूँ, तू मेरे को जज मत कर। और अपने सोसाइटी में आधे लोग सहमे हैं ब्रो क्योंकि उनके घर पे बहनें हैं, समझ रहे हो। सेफ नहीं है ब्रो आजकल, जैसा अपन सब लोग देख रहे हैं जो हो रहा है जो नहीं हो रहा है। और ये मर्डर सिर्फ इस, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ ब्रो कि मतलब मर्डर मतलब तुमने शूट कर दिया, तुमने चाकू मार दिया ब्रो। मर्डर मतलब तुम एक सच्चे आर्टिस्ट की आवाज़ को दबा रहे हो, वो भी एक मर्डर है ब्रो। तुम उसके अंदर के आर्टिस्ट को मार रहे हो, समझ रहे हो। आजकल के टाइम पे ऐसा हो भी रहा है ब्रो कि मतलब तुम कुछ सच बोल रहे हो, तुम इंडस्ट्री में कुछ बता रहे हो रियल चीज़ों के बारे में, तो तुमको दबाया जा रहा है, समझ रहे हो। और फेक चीज़ों को मटेरियल वो ही है ब्रो, मतलब इंडस्ट्री तो इसके ही बारे में, मैं तो यही बोलूँगा। और आ, मेरा म्यूज़िक थोड़ा सीरियस भी है यार, मतलब मैं सीरियस म्यूज़िक इसलिए करता हूँ ब्रो क्योंकि मेरा लाइफ हमेशा से वैसे ही रहा है। और आ, मैं खुद को दिखाना चाहता हूँ ब्रो, मतलब छोटे से छोटा स्टेज, बड़े से बड़ा स्टेज होगा, अपन वहाँ पे खड़े रहेंगे, सबके सामने रहेंगे और करेंगे ब्रो, समझ रहे हो। मतलब पब्लिक चेंज पहन के आ रही है फुल, लेकिन ब्रो मुंह खोल रहे तो वही चीज़ है कि मतलब सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हो तुम, कुछ नहीं कर रहे हो ब्रो, समझ रहे हो। अभी मेरा लंच टाइम है जैसे एस बी I, hater कर रहे जासूसी जैसे F B I, B M C हम रैपरों की होनी है सफाई, सब कुछ मेरा वल्ला हम करते रहते वाइब। मैं जब माइक पे आता हूँ तो मेरा लंच टाइम है ब्रो जैसे एस बी I, सब लोग जैसे सबको पता है ब्रो एस बी I में जाओ तो उन लोग यही बोलते हैं कि अभी लंच टाइम है बाद में आना, तो वो एक रेफरेंस है। और ये पूरे तीन तीन लाइंस मतलब रेफरेंस है, समझ रहे हो। तो उन लोग जासूसी कर रहे हैं कि आप उन क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, कि आप उन बी एम सी है ब्रो, सीधा सा ट्रक आएंगे सबको लेके जाएंगे ब्रो एक साथ। सही बोला कि नहीं अमित भाई? <laughs> ये वल्ला और वाइब है Divine भाई के एल्बम का रेफरेंस था, उनके एल्बम में दो ट्रैक्स थे वल्ला और वाइब है करके, ये रैपर बने बॉलीवुड में साउथ वाला हीरो, मेहनत पे यकीन, काम करो सबको चीरो। कैसे बाकी रैपर्स बॉलीवुड की तरह फ्लॉप हो रहे हैं और आज का टाइम अपना है ब्रो। म्यूज़िक का बैकग्राउंड नहीं भी रह के ब्रो हम कुछ कर रहे हैं यहाँ पे, खड़े हैं, ईजीली खड़े हैं ब्रो, बिना कोई स्ट्रेस के, समझ रहे हो। और ब्रेक डाउन भी कर रहे हैं आजकल, लेकिन ये फिर भी मैं ब्रेक डाउन तुम लोग के लिए कर रहा हूँ, समझ रहे हो। मैंने कभी ये सब किया भी नहीं है, तो ये फर्स्ट टाइम है Inqalab के साथ। Shout out to everyone. काम के टाइम कॉल इग्नोर करता इनको, बनाते पूरी वीडियो ये बन के आते बी रोल। मैं करता इन पे जोक्स जैसे ऑरेंज जूस गैंग, मैं करता इनको रोज जैसे जला हुआ पैन। हाथ नहीं मिला तो फिर गाली देता फ़ैन, करूँ इनको किडनैप ये स्पेस वाली फ़ैन। काम के टाइम मेरे को कॉल करेंगे तो मैं इग्नोर करता हूँ ब्रो, क्योंकि काम एक ऐसी चीज़ है जिसके बीच में मैं किसी को नहीं आने देता। मतलब हम पूरी पिक्चर बना रहे इधर और पब्लिक आ रही है बीच में ऐसा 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 कुछ भी, मतलब सारे बंदे जो है जो भी है, मतलब जो लोग रैप कर रहे हैं, मेरे फ्रेंड्स, मेरे साथ वाले रैपर्स, तो हम लोग सब सीन बना रहे हैं ब्रो। और बीच बीच में से कोई भी आके नहीं ये नहीं है वो नहीं है, तो वो सब नहीं सुनते हम लोग। तुमको ऑरेंज जूस गैंग पता है ब्रो? एक ऐसा मतलब उन लोग ये बनाते हैं ब्रो, वाइन्स बनाते हैं, तो उन लोग अभी काफ़ी फेमस बंदे लोग हैं। तो मैं वही कर रहा हूँ, उन लोग जोक्स करते हैं सबके बारे में, तो मैंने उनका रेफरेंस लिया है। Shout out to orange juice gang. मेरे साथ ऐसा बहुत हुआ है ब्रो कि मतलब कोई बंदा आ रहा है, बोल रहा है भाई मैं फ़ैन हूँ, एक बार हाथ मिलाओ, एक बार फ़ोटो लो। लेकिन ब्रो कभी कभी ऐसा देखो अपन सबके साथ खिंचाते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि मतलब नहीं ले सकते फ़ोटो फ़िलहाल, जा रहा हूँ मैं, तू मैं कुछ कर रहा हूँ, तू मेरे साथ फ़ोटो मांगे और मैंने तेरे को फ़ोटो नहीं दिया, तू मेरे को गाली दे रहा है ब्रो। वही है मतलब डेली चीज़ों के बारे में मैं लिख रहा हूँ, समझ रहे हो। तो ये मेरे ट्रैक का मतलब फर्स्ट हाफ है, फिर इसके बाद पूरा बीट स्विच हो जाता है ब्रो। मतलब ये पूरा बूम बैप था, फिर इसके बाद बीट चले जाता है ट्रैप पे। बिन लादेन है माइक पे नजरें गड़ी है कितनी भाई पे, जानू मैं नहीं कोई कायदे, मंजिल दूर फिर भी दिखाई दे। हम सीढ़ी चढ़ के आएंगे, नॉन स्टॉप सीन में बचते जाएंगे, सर दुखाएंगे जैसे माइग्रेन और ख़ुद को ऊपर लाएंगे। समझ रहे हो कि मैं माइक पे बिन लादेन हूँ ब्रो, मैं बॉम्ब फोड़ता हूँ सिर्फ। अब उनने ऐसा छोटे छोटे काम नहीं करते ब्रो कि आके माइक पे हाँ बोल दिया इसके बारे में उसके बारे में, नहीं ब्रो, अपन सीधा बॉम्ब फोड़ते हैं। जैसे मैं, तुम मेरा वर्स खोलो ब्रो, मतलब मैं सिर्फ बॉम्ब फोड़ने वाली बातें कर रहा हूँ ब्रो, मतलब मैं ऑफेंड कर रहा हूँ सामने वाले को, समझ रहे हो। कुछ भी हो ब्रो, मैं जो है वो बोलता हूँ। मेरे जैसे बंदों को मेरे को नहीं लगता कि ऐसा एक टाइम पे सक्सेस मिलता है ब्रो, समझ रहे हो। तो हम सीढ़ी चढ़ के आएंगे, नॉन स्टॉप सीन में बचते जाएंगे, सर दुखाएंगे जैसे माइग्रेन, सामने वाले का सर दुखाएंगे। पैर में एयर जॉर्डन, माइक पे फुल प्रॉब्लम, करते रैपरों को किल लिटा के करते पोस्टमार्टम। नहीं हूँ मैं बड़े घर से पर बड़े घर के सपने, हर वक्त दिया ताकत मुझे किया काबिल, मुझे किया माहिर रब ने। हर वक्त दिया ताना सबने, लिया बीट किया गाना हमने, सीखे रोड से नहीं बोर्ड से, तभी नस में अपने बॉम्बे गया।
यही है ब्रो कि मैं बड़े घर से नहीं हूँ। आप उन हासिल करके आ रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, आप उन हासिल करके कर रहे हैं। ऊपर वाला ही है ब्रो जो अपने वो ताकत दे रहा है हर चीज़ के लिए। आप उन डे टू डे जो भी लाइफ में देख रहे हैं, फिर भी आप उन स्ट्रॉन्ग खड़े हैं, समझ रहे हो? तो और अपने को माहिर कर रहे हैं ब्रो मतलब डे टू डे मतलब हर एक दिन मैं बेटर होते जा रहा हूँ, मेरे को ऐसा लगता है कि हर वक्त सबने ताना दिया, बहुत लोगों ने बोला कि ये क्या कर रहा है, तू क्या नहीं कर रहा है, सूट नहीं होता है, लेकिन आप उन कभी रुके नहीं, समझ रहे हो? सीखे रोड से नहीं, बोर्ड से, आप उनने स्कूल में नहीं सीखा ब्रो ज़्यादा। आप उनने सब कुछ रोड पे सीखा है, सब कुछ रोड पे देखा है, क्योंकि हर बॉम्बे के लड़के के नस में ब्रो यही है, hustle. Bombay is all about hustle bro, मुझे ऐसा लगता है, सबको ऐसा लगता है बॉम्बे में बहुत पैसा है, ये वो है, जिसके घर पे है उसके घर पे है, लेकिन पब्लिक मिरर के पीछे क्या है वो नहीं देख रही है ब्रो, सिर्फ कांच देख रहे हो तुम खुद के घर पे, हाँ अरे मेरे पास तो चेन है, मेरे पास तो आईफोन 14 प्रो है, लेकिन कभी कभी ब्रो लोगों को घसना पड़ता है आईफोन 14 प्रो के लिए, जिसको पप्पा दिला देते हैं उसको तो दिला देते हैं भाई, सबको पप्पा नहीं दिला पाते ना। <laughs> कौन है यहाँ साथ में, जॉइंट जले हर बात पे, बात हो रही अब लाख में, एनिमीज सारे खाक में, चढ़ेंगे सीढ़ी या या चढ़ेंगे सीढ़ी या या जाएंगे ऊपर ऊपर ऊपर, चढ़ेंगे सीढ़ी या। कौन है यहाँ साथ में, कोई नहीं है ब्रो। और जॉइंट जले हर बात पे, कुछ भी हो रहा है उसके बाद जॉइंट चल रहा है, एक गाना बन रहा है जॉइंट चल रहा है, अब ये पॉडकास्ट हो रहा है जॉइंट चल रहा है, ब्रेक डाउन हो रहा है जॉइंट चल रहा है। पूरा गाना इसी बारे में है ब्रो कि मतलब मैं कैसे एक एक करके सीढ़ी चढ़ रहा हूँ। मैंने हर एक स्टेप्स बताए अपने कि मतलब मेरे सुबह से लेके शाम तक क्या होता है, फर्स्ट लाइन से स्टार्ट करके एंड तक पूरा एक स्टोरी है ब्रो, पूरा एक स्टोरी है। तुम म्यूज़िक वीडियो चेक करो, उसमें भी एक मिडिल क्लास बंदा कैसे कुछ भी करके अपने आप को थोड़ा सा भी कैश लाने की कोशिश कर रहा है ब्रो। एट the end सबको कैश मैटर करता है। यही है ब्रो ट्रैक पूरा, गाने का नाम है Stairs, चेक करो। प्रोडक्शन अभिजय शर्मा ने किया है। मेरे को मेरे टीम ने एक बीट भेजा, मैं मेरा उससे पहले अभिजय से कभी बात नहीं हुआ था, तो मैंने वो बीट सुना, मुझे पता भी नहीं था कि वो अभिजय का बीट है, लेकिन वो वो टाइम पे सिर्फ एक हाफ था, मतलब सिर्फ वो बीट बूम बैप था, तो वो बीट सुना मैंने, पूरा फर्स्ट हाफ लिखा, सही लग रहा था मेरे को मतलब वो बीट, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि कुछ तो मिसिंग है ब्रो, कि मतलब पूरा बूम बैप पे नहीं कर सकते, आज के टाइम पे लोग बोर हो जाते हैं, समझ रहे हो, कि मतलब अगर तुम एक मोनोटोनस फ्लो करोगे तो। तो मैंने उसको बोला कि आप उन स्विच कर सकते हैं, तब उसने ये सेकंड हाफ मैंने उसके घर पे किया, फर्स्ट हाफ पे था मैं, मैं मतलब मिला भी नहीं था उससे, फिर मैं उससे मिला तो हम लोग ने साथ बैठ के सेकंड हाफ बनाया, चिल सेशन था ब्रो, बात कर रहे थे, मस्ती कर रहे थे, हो गया बस ऐसे ही। हाँ ब्रो मतलब मैंने स्टार्ट किया था 2016 में, समझ लो मैं तभी ब्रो बहुत छोटा था, मतलब मेरे को लगता है मैं 16 साल का ही था, तो मेरे इन्फ्लुएंसेस ब्रो मैं ना सच बोलूँ तो मैं रैप सुनता ही नहीं था। मतलब मेरे लाइफ में म्यूज़िक था ही नहीं ब्रो लेकिन फिर आ, मैंने अचानक से एक दिन आ, आफत सुन लिया। अचानक से एक दिन सुन लिया ब्रो और आफत मैंने इसलिए सुन लिया क्योंकि मैं कुरला में रहता हूँ ब्रो समझ रहे हो? और Naezy मेरे से पाँच मिनट दूर रहता है ब्रो और वो ऑलरेडी मेरे बड़े भाई का मतलब दोस्त दोस्त थे उन लोग। मतलब फ्रेंड मेरे फ्रेंड्स उसको जानते थे। तो उन लोग ने मेरे को सुनाया कि ऐसा ऐसा है। फिर मैंने Naezy को डिस्कवर किया, आफत सुना और वो ब्रो पूरा मतलब जहाँ पे मैं रहता उसके बारे में बात कर रहा था। तभी मेरे लाइफ में ऐसा कुछ एम नहीं था ब्रो कि अपने को म्यूज़िक करना है या कुछ भी करना है। मैं तो सिर्फ़ घूम भटक रहा था ब्रो मतलब कुछ भी विजन नहीं था, बच्चा था ब्रो क्या ही विजन रहेगा। समझ लो फिर मैंने Divine भाई को सुना। तो मेरा सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस मेरी लाइफ मेरा सराउंडिंग्स Divine और Naezy थे ब्रो क्योंकि हमने एक गाना बनाया इंडस्ट्री गलत करके तो वो ट्रैक को काफ़ी सही रिस्पॉन्स मिला ब्रो हाँ। तो हम लोग को ऐसा लगा कि हम लोग का म्यूज़िक ब्रो अल्ताफ़ मेरा बहुत अच्छा दोस्त है ब्रो मतलब हम रैप से के थ्रू ही मिले, लेकिन ब्रो हम, हमारा फ्रेंडशिप मतलब 2017-18 से काफ़ी सही था। फिर मैं Gully Gang में साइन हुआ, अल्ताफ़ भी Gully Gang में साइन हुआ तो ब्रो और सिचुएशंस भी सेम ब्रो मतलब हम लोग दोनों सेम तरीके से आ रहे थे। तो जब हम लोग ने वो गाना बनाया ना तो ऐसा बहुत लोगों ने बोला ब्रो कि तुम लोग को और गाने बनाने चाहिए। फिर हम लोग की टीम ने बोला कि अगर तुम लोग से मतलब अगर तुम लोग रेडी हो तो तुम लोग एक ईपी बनाओ एल्बम बनाओ। तो हम लोग ने ब्रो बनाया और ये वाला प्रोजेक्ट ब्रो बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल है हमारे म्यूज़िक के हिसाब से। जैसा अभी मैंने Stairs किया ब्रो Stairs मेरे को लगता है मेरा लास्ट सॉन्ग रहेगा जिसमें मैं इतना रैप कर रहा हूँ ब्रो। अभी मैं थोड़ा चिल वाइब में आ गया हूँ ब्रो, अभी बॉम्ब फोड़ना बंद कर दिया मैंने क्योंकि बहुत आवाज़ हो रहा था ब्रो। हाँ ब्रो मैं शाउट आउट देना चाहता हूँ मेरे टीम को ब्रो और मेरे फ्रेंड्स को और मेरे घर वालों को ब्रो, बस। और मैं शाउट आउट देना चाहता हूँ ब्रो म्यूज़िक को, समझ रहे हो, क्योंकि म्यूज़िक की वजह से मैं आज इधर भी बैठा हूँ, तुम लोग से भी बात कर रहा हूँ। यही है ब्रो। और अपने को किसी ने ऐसा हाथ दे के उठाया नहीं ब्रो। और सबसे बड़ा शाउट आउट तो ब्रो Divine को, क्योंकि वो बंदे से मैं इंस्पायर हूँ।